पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। यीशु मसीह में प्यारे भाई और बहनों, आज हम लूकस के सुसमाचार तेरहवें अध्याय के दस से लेकर सत्रह तक के ईश वचन पर मनन चिंतन करेंगे। यहां पर हम ये देखते हैं कि अठारह वर्ष से अपदूत ग्रस्त एक स्त्री जो पूरी तरह से झुक गई थी, उसे प्रभु चंगा करते हैं, उसे प्रभु शैतान की गुलामी से मुक्त करते हैं और उसे सीधा करते हैं। यह घटना कहां पर हुई थी? सभागृह में, सिनेगोग में, जहां पर प्रभु शिक्षा देने के लिए गए थे। तब उनकी नजर पड़ी उस स्त्री पर जो कि एक यहूदी तो थी, लेकिन अठारह साल से अपदूत ग्रस्त होकर पूरी तरह से झुक गई थी। लूकस के सुसमाचार चौथे अध्याय में ही अठारह और उन्नीसवें वाक्य में हम देखते हैं, प्रभु नासरत के सभागृह में जाकर खुद कहते हैं, प्रभु ने मेरा अभिषेक किया है, उसने मुझे भेजा है ताकि मैं दरिद्रों को सुसमाचार सुना सकूं, बंदियों को मुक्ति का संदेश सुना सकूं, अंधों को दृष्टिदान का संदेश दे सकूं, दलितों को स्वतंत्र कर सकूं। तो यही है प्रभु का मिशन। शैतान की गुलामी से वह मनुष्य को स्वतंत्र करने आए हैं। उत्पत्ति ग्रंथ में आदम और हव्वा, जिन्हें प्रभु ने ईश्वर का पुत्र बनने के लिए सृष्टि किया था, अपने साथ अनंत काल तक रहने के लिए सृष्टि किया था, उसने जब प्रभु की आज्ञा का उल्लंघन किया तो वह शैतान का गुलाम बन गया। आदम और हव्वा जो सीधे खड़े रहने के लिए सृष्टि किए गए थे ताकि वह प्रभु की ओर देख सके, ऊपर जा सके प्रभु के साथ, पाप करने के कारण, शैतान के गुलाम बनने के कारण वे झुक गए। जानवर, चार पैर में चलने वाले जानवर, वे सीधे खड़े नहीं रह सकते, वे झुक कर चलते हैं। लेकिन इंसान को प्रभु ने झुक कर चलने के लिए, एक जानवर की तरह जीने के लिए नहीं, बल्कि अपने प्रतिरूप में सृष्टि किया है ताकि हम सीधे रह सकें। तो इसीलिए यहां पर प्रभु उस अपदूतग्रस्त स्त्री को जब सीधा करते हैं तो वह प्रतीकात्मक रूप में पाप की और शैतान की गुलामी में पड़े, झुके पड़े जानवर की अवस्था से गुजर रहे इंसान का प्रतीक है, मनुष्य वंश का प्रतीक है जिसे प्रभु ने सीधा किया। प्रभु इस दुनिया में आए ही इसलिए थे ताकि झुके पड़े मानव वंश को सीधा कर सके, चंगा कर सके, शैतान की गुलामी से मुक्त कर सके, पाप से स्वतंत्र कर सके। लेकिन यहां पर हम ये देखते हैं कि सभागृह का अधिकारी इस बात से परेशान था कि प्रभु ने विश्राम के दिन अर्थात साबत के दिन उस स्त्री को चंगा किया। उनका मन इतना कठोर हो गया था कि एक अच्छे काम को देखते हुए जो सिर्फ ईश्वर कर सकते हैं, उसको देखने के बावजूद उसे खुले दिल से मानने के लिए तैयार नहीं थे। हम भी दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोगों को देखते हैं जो एक अच्छाई को देखने के बाद भी उसे मानने को तैयार नहीं होते, उसमें भी कोई ना कोई दोष ढूंढते हैं, कोई ना कोई बुराई ढूंढते हैं। तो प्रभु उन्हें विश्राम के दिन, साबत के दिन का महत्व समझाने की कोशिश करते हैं। हफ्ते में सात दिन, पहला दिन रविवार और सातवां दिन शनिवार, वो था विश्राम का दिन अर्थात साबत। पहले दिन अर्थात रविवार को सृष्टि कर्म यदि आरंभ हुआ, छठे दिन मनुष्य की सृष्टि हुई, सातवां दिन विश्राम का दिन था शनिवार। क्या है उस विश्राम का अर्थ उत्पत्ति ग्रंथ में? उस विश्राम का अर्थ यह है कि हमारा जीवन जो ये भूमि में है वो छह दिनों के बराबर है और सातवां दिन हमारी मृत्यु का दिन, जब हम अपने प्रभु के घर जाते हैं, उनके साथ बसने के लिए जाते हैं, विश्राम में प्रवेश करते हैं, प्रभु के विश्राम में प्रवेश करते हैं। तो प्रभु ने हमें बनाया है, सातवें दिन के लिए बनाया है, साबत के लिए बनाया है, विश्राम के लिए बनाया है। इसीलिए साबत के ही दिन प्रभु उस स्त्री को चंगा करते हैं और इसके द्वारा प्रभु ये जताना चाहते हैं कि इंसान को मैंने मेरे साथ विश्राम करने के लिए और अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए ही बनाया है। तो यह एक नई सृष्टि का प्रतीक है। यह इजिप्त की गुलामी से मुक्त होने वाले इस्राएल की स्वतंत्रता का प्रतीक है। विधि विवरण ग्रंथ के पांचवें अध्याय के चौदहवें वाक्य में यह लिखा है कि विश्राम के दिन बैल को, गधे को आराम देना चाहिए, उनसे भी काम नहीं करवाना चाहिए। तो वे पूछते हैं, प्रभु क्या विश्राम के दिन तुम अपने बैल और गधे को खोलकर पानी पिलाने नहीं ले जाते? यदि तुम ऐसा कर सकते हो, तुम जानते हो कि साबत के उस नियम का असली अर्थ क्या है, तो फिर इन जानवरों से कितना बड़ा है एक इंसान। अठारह साल से बंधन में पड़ी, परेशान, अपदूतग्रस्त, निराश, झुकी हुई एक स्त्री, क्या उसे मैं स्वतंत्र ना करूं क्योंकि यह साबत का दिन है? यह तो साबत के ही दिन होना चाहिए, ताकि तुम सब इस बात को जान सको, समझ सको कि तुम सब साबत के लिए ही बनाए गए हो, प्रभु के साथ, प्रभु के घर, स्वर्ग के लिए बनाए गए हो। लूकस के ही सुसमाचार छठे अध्याय के पांचवें वाक्य में प्रभु खुद ये बताते हैं कि वे विश्राम के दिन अर्थात साबत के भी स्वामी हैं। He is the Lord of Sabbath. यीशु मसीह में प्यारे भाई और बहनों, आए हम अपने जीवन के बारे में सोचें। प्रभु ने हमें दो पैरों पर खड़े रहने के लिए सृष्टि किया है। हमें ऊपर की ओर अपनी दृष्टि लगाए रखने के लिए सृष्टि किया है। जब भी हम इस दुनिया में जिए तो वह छह दिन का जीवन है और सातवां दिन क्या है? साबत का दिन, हमारे विश्राम का दिन, प्रभु के साथ विश्राम करने का दिन, साबत का दिन, जो कि हम मृत्यु के बाद अनुभव करेंगे। हम इस भूमि पर जिए तब भी हम इसी विचार से जिए कि हमारा असली घर तो स्वर्ग है, हमें वहां पर जाना है, प्रभु के पास जाना है। लेकिन जब भी हम पाप करते हैं तो हमारी नजर प्रभु से हट जाती है और हम दुनिया की ओर अपनी नजर डालते हैं। हम अपनी नजर नीचे करते हैं, छोटी बातों पर ध्यान देते हैं, दुनिया की बातों को ढूंढते हैं और धीरे धीरे हम झुकते जाते हैं, झुकते जाते हैं, झुकते जाते हैं। और यदि हम पाप के कारण झुक पड़े हैं, यदि हम फिर शैतान के बंधन में आ चुके हैं, तो आए हम प्रभु से प्रार्थना करें, याचना करें, अर्चना करें कि हे प्रभु हमें सीधा कर दें। हम जानवर की तरह नहीं जीना चाहते, हम आपके पुत्र की तरह अभिमान के साथ जीना चाहते हैं। हमारी नजरें आपकी नजरों से मिलाकर जीना चाहते हैं। ऐसा जीवन जीने की हम कोशिश करें, प्रार्थना करें। प्रभु आप सबको अनुग्रहित करें।